Hello everyone, Vedic astrologer zero one में आप सबका स्वागत है। और आप लोग लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं कर रहे, थोड़ा शेयर करिए लोगों में तो सब्सक्रिप्शन बढ़े हमारे, सब्सक्राइब नहीं हो रहे उतने, ठीक है। थोड़ा सा हेल्प चाहिए आप लोगों का, तो सब्सक्राइब करें और लोगों से करवाएं, ठीक है। और दूसरी चीज़ की आप लोग कमेंट करें और बताएं आप लोग के चार्ट के बारे में। कुछ इंटरेस्टिंग चार्ट अब हम उठा रहे हैं जो आप लोग के जितने भी कमेंट रहेंगे उनमें से किस किसी किसी के उठा के और हम बनाते रहेंगे। ये भी नीना जैन जी का है, ठीक है, जो कि चेन्नई से हैं, सेवेंटी बर्थ है इनका, ये इनका चार्ट है, ठीक है। अब इस चार्ट के बारे में पढ़ा जाए, देखा जाए, ठीक है। तो इस चार्ट को पहले सबसे पहले हम लोग एक्सप्लेन करते हैं। इन्होंने कहा था इनको सारे बॉक्स का एक्सप्लेनेशन चाहिए, सारे हाउस का एक्सप्लेनेशन चाहिए। तो इस केस में अगर हम लोग इसको ध्यान से देखें तो सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। जैसे जैसे हमने अभी तक आप लोगों ने चार्ट देखा, आप लोग पचास साठ चार्ट देखने के बाद ये चीज़ समझ जाओगे कि कैसे देखा जाता है। तो, तो एक्सप्लेनेशन इसका स्टार्ट किया जाए, तो एक्सप्लेनेशन चालू किया जाए इसका। अब ये देखिए आप फर्स्ट हाउस को, फर्स्ट हाउस में नंबर बारह लिखा हुआ है जो कि गुरु का राशि है, ठीक है, गुरु राशि है, ठीक है। और हम देखेंगे कि इस पर किसके किसकी दृष्टि है। पहले नौ मास में देख लेते तो गुरु खुद लगन में बैठे हैं, सातवें नंबर की राशि रहेगी। चलिए ओके, तो इस पे हम देख लें किसकी किसकी दृष्टि है। किसी की दृष्टि नहीं है, ओके, किसी की दृष्टि नहीं है, ठीक है। तो सिर्फ बारह नंबर, सिर्फ गुरु की इस पे प्रवृत्ति आएगी इस घर पे। अब गुरु की प्रवृत्ति क्या है कि ये धार्मिक हो जाएंगे, जिनकी भी है ये चार्ट नीना जी, तो आप धार्मिक हो जाएंगे क्योंकि बारह नंबर है ना, तो ये धार्मिक बनाता है, सात्विक होते हैं ये लोग, ठीक है। सात्विक इन द सेंस कि इनमें इनकी प्रवृत्ति शांत होती है, ठीक है, ये शांत प्रवृत्ति के लोग होते हैं। हमने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो पाकिस्तान से हैं, जिन्होंने जो मुस्लिम हैं, बट उनके पे नौ और बारह लिखा रह रहा था, तो ये लोग ये सात्विक जैसा बिहेव करते थे, जैसे कि इनको नॉनवेज नहीं पसंद आता था, ठीक है, और थोड़ा नॉलेज नॉलेज की ओर ज़्यादा भागते थे, ठीक है, और नॉलेज जानना चाहते थे चीज़ों को। सोचिए आप कि पाकिस्तान जैसी जगहों पे ये हिंदुइज़्म को जानने की कोशिश कर रहे थे। तो ये जो बारह नंबर और नौ नंबर के जो लोग होते हैं ये बहुत सात्विक होते हैं और ज्ञान चाहते हैं, ठीक है, नॉलेज चाहते हैं ये लोग, इनका भूख ही कुछ और होता है, बट it's okay.
अब यहाँ पे हम लोग पहले घर को देखें, अब उसके बाद से आएंगे हम लोग सेकंड घर में। सेकंड घर में शनि बैठे हुए हैं नीच के होके। तो हमेशा ये चीज़ आप देखेंगे, चाहे वो किसी का भी चार्ट हो और शनि कहीं भी नीच बैठे हो, किसी भी हाउस में बैठे हो नीच होके, ठीक है, तो इस केस में क्या होता है, ये लोग ज़्यादा सैड रहते हैं, दुखी रहते हैं, इनको छोटी-छोटी बातें बुरी लग जाती है, ठीक है, छोटी-छोटी बातें बुरी लग जाती है, है ना। तो ये प्रवृत्ति आपको आपके में भी दिखेगी। इसके अलावा इस घर को हम देखें कि कौन-कौन देख रहा है, तो गुरु देख रहा है, और कौन देख रहा है, केतु की दृष्टि है, क्या कोई और देख रहा है? ठीक है, कोई और नहीं देख रहा है, ठीक है। तो शनि नीच होके बैठे हैं, वहाँ बुध भी हैं, गुरु देख रहे हैं और केतु देख रहे हैं, ठीक है। इस केस में क्या होता है, ऐसे में क्या होता है कि पहली चीज़ गुरु बोलते हैं, अच्छा खासा बोलते हैं गुरु, ठीक है, और शनि जो है ना बहुत कंपेरेटिवली कम बोलते हैं। नीच होने की स्थिति में ये कुछ बुरा ज़रूर बोल सकते हैं, ठीक है, बुरा बोल सकते हैं। ये केतु है, केतु की स्थिति में कुछ ऐसा बोल देंगे जो चीज़ों जो लोगों को बुरा लग जाए, ठीक है, ये चीज़ होती है। अब इसके अलावा गुरु बात करने में बहुत माहिर भी बना सकते हैं, ऐसे लोग बात करने में अच्छे होते हैं। जैसे आप किसी से बात करोगे, उनकी बातें सुनोगे, है ना, तो ये लोग हैं जिनकी बातें आप सुनना भी पसंद करते हैं, ठीक है, ये वो लोग हैं। लेकिन केतु की स्थिति में, केतु के होने की स्थिति में ये चीज़ों को थोड़ा ख़राब तरीके से रिप्रेस बोलेंगे, ठीक है। जैसे कई बार होता है वो ये लोग ये सोचते हैं कि मेरी बातें जो हम कहना चाहते हैं वो सामने वाला नहीं समझ रहा है। एक्चुअल में क्या होता है कि ये गलत वर्ड भी पिक करते हैं, ठीक है, और थोड़ा सा लोगों को हर्ट ज़्यादा करते हैं। शनि नीच के हैं वैसे भी हर्ट कर देंगे, ठीक है, तो इनकी बातों से लोग हर्ट होते हैं, ठीक है, ये इनको फील भी होता होगा, ठीक है। अब बुध बैठा है, बुध बैठा है शनि के साथ और मंगल की दृष्टि नहीं है। ऐसे केस में क्या होता है, बुध अगर शनि के साथ हो तो इनके लाइफ में कोई लेस्बियन या गे या लेस्बियन ही इनके लिए कोई ना कोई कभी इनके लाइफ में आएगा, ठीक है, कोई इनको पसंद करेगा या कुछ ऐसा, ठीक है। इनकी प्रवृत्ति आप देखेंगे, ये चीज़ आप फील करेंगे ये चीज़ अपनी लाइफ में, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग थर्ड हाउस में बैठे, थर्ड हाउस को देखते हैं तो थर्ड हाउस बोलते हैं इसको, ठीक है, थर्ड हाउस या इसको बोल जाता है तृतीय भाव, या बोला जाएगा इसको साहस का घर, ठीक है, साहस भाव ऐसे, ठीक है। फर्स्ट सेकेंड थर्ड ये तो आप लोगों को पता होगा, ठीक है। अब यहाँ बैठे हैं सूर्य, ये हो जाए साउथ, ये डायरेक्शन, इधर सूर्य और, और ज़्यादा बलशाली हो जाते हैं, ठीक है। तो सूर्य बैठे हैं यहाँ, ठीक है, सूर्य बैठे हैं यहाँ, और ये किसका घर है? शौर्य का, वीरता का, और वीरता के लिए कारक होते हैं सूर्य। ये बहुत अच्छी बात हो गई। तो एक तरीके से कहा जाए तो आप साहसी हैं, ठीक है, साहसी हैं आप। अब इसको कोई और देख रहे हैं क्या? नहीं देख रहे, तो आप साहसी हैं। अब और एक दो दूसरी चीज़ देखी जाए तो आपकी कोई ब्रदर, भाई होंगे, ठीक है, छोटे भाई होने के भी चांस है, और एक दो तीन चार, हाँ छोटे भाई होने के चांस है। और इसके अलावा दो नंबर शुक्र कहाँ गए? शुक्र, शुक्र यहाँ बैठे हैं, ठीक है, चलिए बहुत अच्छा। तो आप वीर हैं और आपके भाई होने के भी चांस हैं, ठीक है। ये बेसिकली वीरता के लिए ये घर होता है, ठीक है। और वहाँ दृष्टि भी किसी की नहीं है। शुक्र की राशि भी है, शुक्र की राशि है। शुक्र, शुक्र नॉलेजेबल पर्सन थे, शुक्र एग्रेसिव भी थे, क्योंकि आपको याद हो तो दैत्यों को वही उकसाते थे, क्या करना है क्या नहीं करना है उसको लेके, उकसाना भी कह सकते हैं। और अपने ज्ञान के बल पे, अपने नॉलेजेबल वाणी के दम पे लोगों को वो भी कर सकते, मोटिवेट कर लेते थे। अब चौथे घर में आते हैं। चौथा घर जो कि आपका हैप्पीनेस का है, ठीक है, ये आपके हैप्पीनेस का है, प्रॉपर्टी का है, मदर का है, ठीक है, माँ का है। ये यहीं से हम लोग देखते हैं, ठीक है। सुख, सुख देखते हैं, ठीक है, फिर माँ देखते हैं, ठीक है, और प्रॉपर्टी देखते हैं, ठीक है, कि आपके पास प्रॉपर्टी जो है कैसे क्या है, ये चीज़, ठीक है, यहीं से देखते हैं। शुक्र गाड़ी के प्रतीक होते हैं, गाड़ी मिलेगी आपको। मंगल घर के प्रतीक होते हैं, आपको घर गाड़ी दोनों मिल गई, ठीक है। शनि जब यहाँ बैठते हैं तो पैतृक संपत्ति मिलती है। ये घर जो है सेव्ड मनी का होता है। शनि का होने का मतलब है कि आपके पास पैतृक संपत्ति आएगी, ठीक है। चलिए अब इस घर में भी देख लें तो बाकी सब तो बहुत बढ़िया है। अब खुशियों की बात करें, देखिए शुक्र मंगल होना और तीन नंबर में होना आपको बहुत कामुक बना देता है। ये चीज़ आप फील करेंगे, आप किसी भी नॉर्मल बंदे, बंदे से ज़्यादा काम, कामुक होंगे, ठीक है, क्योंकि ये, अ, शुक्र जो शुक्राणु है, तीन नंबर एक तो मिथुन है, प्लस उस पर मंगल तेज डाल देते हैं, ठीक है। उसके अलावा अब इसकी बात करें तो चंद्रमा स्वयं, स्वयं की राशि में है, ठीक है, चंद्रमा स्वयं की राशि में है। अब इस केस में क्या होता है, इनकी लाइफ में अपोजिट जेंडर ज़्यादा आते हैं, ठीक है, प्यार ज़्यादा आता है, एक तरीके से कहा जाए तो प्यार ज़्यादा आता है।
अब इसके अलावा अब प्यार ज़्यादा आता है, फिर उसके अलावा इसको कोई देखेंगे पहले कि कोई और देख रहा है क्या इस घर को, ओ सॉरी, इस घर को भी हम देखेंगे कि कोई और देख रहा है कि नहीं। यहाँ पे दृष्टि नहीं चेक किया था हमने, सॉरी। अब दृष्टि चेक करेंगे तो शनि की तीसरी दृष्टि है यहाँ पे, राहु की पांचवी दृष्टि है, दो दो चार एक पाँच, तो राहु की दृष्टि है, शनि की दृष्टि है और सात आठ नौ, और गुरु की नौवीं दृष्टि है, ठीक है। तो टोटल कितनी दृष्टि आ गई आपकी, शनि की दृष्टि आ गई, राहु की दृष्टि आ गई, और राहु और शनि, गुरु और शनि की दृष्टि आ गई और राहु की दृष्टि आ गई। और ऑलरेडी ये घर आपको रिप्रेजेंट करवा रहा है कि आपके पास प्रॉपर्टी सब कुछ बढ़िया जा रहा है, ठीक है। सुख की बात करें तो क्योंकि नीच का शनि है तो आपको सुख में स्ट्रगल मिलेगा, ठीक है, सुख में स्ट्रगल मिलेगा आपको। राहु की बात करें तो आप तो अब ए, आपकी एज हो चुकी है, बट फिर भी आपका आपके मम्मी से बहुत अच्छा कनेक्शन नहीं दिखा रहा है ये राहु की वजह से। गुरु की वजह से ये बता रहा है कि आपकी मम्मी जो है वो भी धार्मिक है, ठीक है। प्रॉपर्टी की बात हमने बता दी, ठीक है, आपकी मम्मी के बारे में ये सारी चीज़ें थी। फिर बात करें अगर फिफ्थ हाउस की, तो फिफ्थ हाउस में चंद्रमा बैठे हैं स्वराशि होके। इनके लाइफ में लोग आ, आ, मतलब अपोजिट जेंडर या कह लीजिए प्यार आएंगे ही आएंगे, ठीक है, ये इस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। और आपका पहला बच्चा जो होगा वो लड़की होगा, ठीक है, जो पहला बच्चा होगा वो लड़की होने के बहुत चांस है, ठीक है। फिर बात करते हैं फिर बात करते हैं आपके छठे घर की। छठे घर में केतु है, तो यहाँ पे क्या होता है, आपको किसी चीज़ का एक डर रहेगा, किसी से झगड़े उगड़े ऐसे हुए रहेंगे, ऐसे किसी से जिससे आपको एक डर रहेगा कि वो कुछ कर सकता है, कर सकती है जो भी, ठीक है। लेकिन आपको राहु इन सब चीज़ों से, मतलब वो जो बंदा होगा, जो भी आपका एनिमी होगा, उसको भी आपसे डर लगेगा, ठीक है। अब इस केस में क्या होता है, यहाँ जब राहु आ जाते हैं, यहाँ जब केतु आ जाते हैं, तो इस केस में क्या होता है, ये आपको एक बार विदेश भी जाना पड़ सकता है, विदेश जा सकते हैं, जेल जा सकते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ भी हो सकता है, ठीक है, ऐसा हो सकता है। नॉर्मली ये विदेश के अच्छे रूल, रूल करते हुए विदेश के लिए अच्छे हो जाते हैं यहाँ पे राहु, ठीक है। अब यहाँ पे छठे घर के बाद सातवें घर, छठे घर में देख लें कि पहले कोई और भी तो नहीं देख रहा है, तो छठे घर में कोई और नहीं देख रहे, बस यही है। और फिफ्थ नंबर है। अब यहाँ से हम क्या और पता कर सकते हैं आपके जॉब के बारे में, तो जॉब में केतु होने की वजह से ये अनस्टेबल जॉब देते हैं, मतलब आप बार बार जॉब बदलेंगे अपने, ठीक है, ये एक चीज़ यहाँ देते हैं।
यहाँ से अब सेवेंथ हाउस में देखेंगे, सेवेंथ हाउस में मंगल की दृष्टि है। आपको पता हो शायद कि आप मांगलिक हैं, मांगलिक हैं, ठीक है, ये आपको पता होगा शायद कि आप मांगलिक हैं, ठीक है। मांगलिक होने के केस में हमने क्या बताया था कि इसके अंदर आपके मंगल होंगे, ठीक है, इसमें कहीं पे मंगल होंगे, तो आपके मंगल हैं, ठीक है, इस केस में आप मांगलिक हैं। अब मांगलिक है और प्लस मंगल की दृष्टि आपके सेवेंथ हाउस में पड़ रही है, तो आपको शादी जो है वह तो शादी हो चुकी होगी आपकी, बट जो शादी है वो आपको एक मांगलिक से ही करनी चाहिए, ठीक है, नहीं तो मंगल का जो एक प्रभाव पड़ता है वो आपकी शादी पे पड़ेगा, ठीक है, हेल्थ इशू बहुत ज़्यादा आते हैं, ठीक है। इसके अलावा बॉडी रिपेल करता है, एक दूसरे की बॉडी एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करता है अगर मंगल डिफरेंस बहुत ज़्यादा हो तो, ठीक है। अब इस घर की बात करें तो इस घर में मंगल की दृष्टि है, चौथी दृष्टि है, ठीक है, यानी कि आपके जो हस्बैंड है छठा नंबर यानी कन्या राशि है, लेकिन जो आपके हस्बैंड है उनके में आपको थोड़ा मंगल की प्रवृत्ति यानी एग्रेशन दिख जाएगा, सेपरेटिव टेंडेंसी और एग्रेशन दिख जाएगा। छठा नंबर यानी कुछ तो उनके में बहुत सरल होगा, कोई एक चीज़ बहुत सरल होगा, या उनकी स्किन जो होगी वो बहुत अच्छी होगी, इन दोनों में से कुछ हो सकता है, ठीक है। फिर आ जाते हैं हम लोग इस घर में, ये जो आपके मृत्यु तुल्य कष्ट कहा गया है, मृत्यु तुल्य कष्ट कहा गया, प्रॉब्लम्स के घर यही हैं। यहाँ पे आपके शनि की दृष्टि है और राहु की दृष्टि है, बस इन दोनों की दृष्टि है। इस केस में क्या होता है, एक तो यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि आपको गैस से रिलेटेड इशू होगा, गैस से रिलेटेड इशू होगा, फिर ब्लड से रिलेटेड इशू होगा। क्यों? क्योंकि शनि देख रहे हैं अपने नीच के होके, तो ब्लड प्रेशर भी दे देते हैं ये। राहु क्या करते हैं, कोविड, आजकल कोविड तो आप पता ही होगा, तो कोविड के लिए भी और श्वसन के लिए भी ये दिक्कत पैदा करते हैं राहु, ठीक है। तो गुरु, स्पेशली गुरु का ध्यान देंगे, वक्री होकर बैठे हैं तो गैस, लीवर से, आ, हाँ, और फैटी लीवर, ये सारी चीज़ों से स्पेशली आप ध्यान देंगे इस चीज़ों पे, ठीक है। अब हम देखेंगे ये फ्यूचर का घर है, ठीक है। फ्यूचर के घर में आठ नंबर बैठा हुआ है और हम ये देख लेंगे क्या इसको कोई और देख रहा, सूर्य देख रहे हैं, ठीक है, सूर्य देख रहे हैं और कोई नहीं देख रहा, कोई नहीं देख रहा है, ठीक है, कोई नहीं देख रहा। ये, ये फ्यूचर का घर है, फ्यूचर में सूर्य देख रहे हैं तो सूर्य का देखना तो ठीक है, फ्यूचर को सूर्य देखे इसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है। ये तो भाग्य को भाग्यशाली ही बना देते हैं, मतलब भाग्य अच्छा करते रहते हैं। मंगल की राशि है और मंगल की एक राशि यहाँ, एक राशि यहाँ और एक राशि यहाँ है, जो सुख भाव में बैठे हैं शुक्र के साथ, ठीक है। <clears throat> चलिए ये हो गया। अब हाँ, एक चीज़ बता दें, आइज़ को प्रॉब्लम आपने बताया था, ठीक है, नीच का सूर्य बैठा हुआ है, ठीक है, इस वजह से आपको आई प्रॉब्लम आई है। ये आइज़ का, ये आई के लिए भी देखा जाता है उस घर को, ठीक है, सेकेंड हाउस को आइज़ के लिए भी देखा जाता है। और यहाँ नीच का शनि बैठा है तो चीज़ें धीमा करेगा ही, यानी दृष्टि धीमा किया ही। अब यहाँ इस घर की बात करें, नौवें घर को, तो जो कि गुरु बृहस्पति का घर है, नौ नंबर, और यहाँ हम देखेंगे किसकी दृष्टि है, तो आपके शुक्र का और मंगल का दृष्टि है। इसके अलावा केतु की दृष्टि है, इसके अलावा बस इनकी दृष्टि है। इस केस में क्या होगा, मंगल के नौ नंबर की वजह से आपके पापा भी धार्मिक हैं, ये बता रहा है आपके पापा भी धार्मिक है, और किसी वजह से आपका और पापा में दूरी होगा, ठीक है, किसी वजह से आपका और आपके पापा में दूरी होगा और आप इस चीज़ को फील करेंगे केतु की वजह से, यानी कि उसकी फीलिंग आपको पता होगी, तड़प एक पता होगी आपके अंदर, अवसाद एक पता होगी आपके अंदर कि आपके, आपको पापा को चाहिए, आप पापा चाहिए थे और पापा आपके पास नहीं थे तब, ठीक है, ये चीज़ आपके लिए होगा। इसके अलावा मंगल और शुक्र के देखने की वजह से आपके पापा दिखने में अच्छे होंगे, स्मार्ट होंगे कह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा मंगल की वजह से थोड़े से गुस्सैल भी होंगे, गुस्सा होगा, ठीक है, गुस्सा होगा, स्मार्ट होंगे और आपसे किसी वजह से दूर होंगे, ठीक है। ये आपके इस घर का रिज़ल्ट है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि आप कितने अच्छे हैं, कितने एक्टिव हैं, तो देखिए ये चीज़ आप भी मिस करेंगे और फील करेंगे कि आपको थोड़ा और एक्टिव होना चाहिए था, बाल जबकि आप अच्छे खासे एक्टिव हैं, इसके बावजूद भी आपको अभी और लगेगा, यानी आप ठीक है, आप बहुत अच्छे हैं, कर्म, कर्म प्रधान व्यक्ति हैं, लेकिन आपको ये इसको लगता है कि आपको थोड़ा और होना चाहिए था, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये है आपके लाभ का घर। आप कैसे लाभ कमा रहे, कैसे सोसाइटी में कनेक्टेड हैं लोगों से, यहाँ से देखा जाता है। तो नौ नंबर, सॉरी मंगल की आठवीं दृष्टि की वजह से आपको ये सोशली, सोशली बहुत डिस्कनेक्ट करेंगे और चंद्रमा की भी दृष्टि बन रही है, ठीक है। डिस्कनेक्ट इन द सेंस आप सोशली बहुत एक्टिव नहीं रहेंगे और मंगल की भी दृष्टि है, इस वजह से आप सोशली बहुत एक्टिव नहीं माने जाएंगे, ठीक है। और इसके अलावा अब इस जगह से हम देखेंगे कि आप पैसा कमाने में कितने अच्छे हैं, कितना अच्छा पैसा कमा रहे हैं। तो यहाँ स्ट्रगल दिख रहा है, आपके पैसा कमाने में भी दिक्कत दिख रही है। बहुत अच्छा नहीं कहेंगे इसको, लेकिन बहुत बुरा भी नहीं कहेंगे, ठीक है, ओवरऑल तो ठीक है, इसको ठीक है कह सकते हैं। अब बात करें बारहवें घर का, जो मोक्ष के लिए भी कहा गया है, राहु का यहाँ होना भी ठीक है और विदेश ले जाने के लिए भी इनको अच्छा माना गया है यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा अब हम लोग इसको कुछ बेसिक्स चीज़ों को भी देखेंगे, जैसे कि हम लोग ये चेक करेंगे इनके कनेक्शंस, ठीक है। इससे पता चलता है कि आपके कैसे शादी थे, तो इनके तीनों के कोई कनेक्शन नहीं बन पा रहे। ये अरेंज मैरिज को बता रहा है कि आपका मैरिज जो है वो अरेंज है। इसके अलावा अब हम लोग ये भी देख लें कि जॉब और बिजनेस में से क्या सूट करेगा आपको। तो नौ नंबर, यानी अगर आपको कभी भी करना होगा तो आप बिजनेस आपको ज़्यादा सूट करेगा, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। जॉब पर्सन नहीं है आप, ठीक है, ये हो गया। इसके अलावा अब हम देखते हैं कि आपका मन किस में लग रहा, आपके तत्व एक तरीके से कह रहे आत्मा किस में लगी हुई है, और आपको धन कमाने के साथी कौन है। धन कमाने के साथी में मंगल है, यानी आप किसी रिश्ते से, यानी डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट वे से आप पैसा पा पाएंगे, ठीक है। फिर सूर्य, सूर्य आपके जाके बैठे हुए हैं आपके परिवार, एक तरीके कैसे तो शौर्य में, परिवार मतलब सिबलिंग्स, भाई बहन सब में, तो आप बड़े एक तरीके से कह सकते हैं इस चीज़ को कि आप पारिवारिक पर्सन हैं, ठीक है। आपका ध्यान जो है वो रिश्तों को सुधारने में लगा हुआ है, रिश्तों की वैल्यू आपके नज़र में बहुत अच्छी है, रिश्तों की वैल्यू अच्छी है, रिश्तों से ही आपके पैसे आ रहे हैं, रिश्तों की इम्पोर्टेंस आप समझ रहे हैं। उसके अलावा आप प्यार पे भी बहुत ध्यान देते हैं, ठीक है, प्यार पे भी बहुत ध्यान देते हैं। चंद्रमा का यहाँ होना अच्छा माना गया है, इससे आपका पाया जो कि आपकी हेल्थ के लिए ज़रूरी माना गया है, पाया वो स्ट्रांग हो जाता है, ठीक है, ये केस आपको पता चलता है। अब शनि आपके नीच के हैं, इसलिए हम इनको चेक करेंगे किसमें, navmash में, कि चेक करके पता चलता है कि शनि कितने नीचे हैं, क्या उतना बुरा प्रभाव डाल रहे हैं कि नहीं। तो शनि क्योंकि गुरु के साथ है तो इनकी नीचता यहाँ भंग हो जा रही है, यानी अब ये इतना बुरा इफेक्ट नहीं डालेंगे, ठीक है, उतना बुरा इफेक्ट नहीं डालेंगे। उसके अलावा ये आपके मैरिड लाइफ के बारे में है navmash, कि आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी। सुख को देखेंगे, सुख कैसा रहेगा, यहाँ से सुख देखा जाता है। मंगल की राशि, सॉरी शनि की राशि में मंगल बैठे हुए हैं, शनि और मंगल में बहुत अच्छी मित्रता नहीं है। इसके अलावा क्या यहाँ किसी और कोई और इसे देख रहा है, इसको भी चेक करेंगे।
सूर्य देख रहे हैं, इसके अलावा कोई देख रहा है क्या? शुक्र इस घर के लिए सुख के लिए बहुत कारक होते हैं, ठीक है। शुक्र स्वग्रही हैं, ठीक है। और दस नंबर में मंगल उच्च के होते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, तो कह सकते हैं सुख के लिए भी ये ठीक है, क्योंकि उच्च का मंगल यहाँ बैठा हुआ है, रिजल्ट दे रहे हैं, प्लस सूर्य देख रहे हैं, इस वजह से आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। और ये क्योंकि चंद्रमा की राशि है, चंद्रमा की राशि में सूर्य बहुत आ, एक तरीके से कह सकते हैं एनालॉग जैसा हो जाता है, एक बहुत गर्म एक बहुत ठंडे हो जाते हैं। इस वजह से इनकी आपकी लाइफ में खुशी का भी आना जाना ऐसा ही रहेगा। हालांकि मंगल इनके बहुत अच्छे बहुत अच्छे तरीके से ले चलने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद आपकी आय की अगर पैसा कमाने की बात करें तो आपको एक बार ज़िंदगी में फील भलो भले हो जाए कि आप फ़ायदा फ़ायदा क्या है, तो आप फ़ायदा के बारे में कभी नहीं सोचें तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अगर आप सोच रहे हैं तो दुख पाएंगे, ठीक है। शादी से फ़ायदा, ये एक्चुअली आपका पूरे चार्ट जो है ना अब आपकी शादी को एक्सप्लेन कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम लोग navmash में ही आपके इसी चार्ट को और बेटर तरीके से जब देखना होता है तो navmash में जा सकते हैं। अब ये बारह नंबर का जो चार्ट है, ये जो बारह नंबर का चार्ट है, इसको हम navmash में बदल देते हैं अगर, तो बारह नंबर का चार्ट हो गया ये भी। अब इस केस में आपको किस किस चीज़ों से बचना है, हमेशा चंद्रमा और केतु, शनि और गुरु, राहु, इन प्लैनेट से आपके थोड़े बचाव करने की बहुत ज़रूरत है। तो जब भी आपका अंतर्दशा इनका आएगा, इन तीनों का ध्यान दीजिएगा, इन तीनों प्लैनेट्स में किसका किसका, दो तो ये हो गए, दो ये हो गए और एक ये हो गए, ठीक है। तो राहु केतु का दशा आपके लिए, अंतर्दशा आपके लिए सही नहीं है, प्लस चंद्रमा नहीं सही है, शनि और गुरु नहीं सही है आपके लिए अंतर्दशा, ठीक है, इनकी अंतर्दशा नहीं सही है, ठीक है। अब देखिए हम लोग ये चेक करते हैं कौन किसके मालिक हो जाते हैं, तो ये आपके कर्मेश हो गए। जब बुध का टाइम आएगा तो आप, आप बहुत कार, कर्म करने वाले बन जाएंगे। आप ये चीज़ महसूस भी करेंगे कि बुध के टाइम में, ठीक है, या बुध कह लीजिए एक तरीके से आपके कर्म के स्वामी हो गए हैं, ओके, ठीक है। मंगल, मंगल की दशा में आपका कोई ना कोई फ़ायदा होगा ही होगा। मंगल वैसे भी आपके लिए अच्छे हैं, यानी सुख की वृद्धि करने वाले हैं, और मंगल के समय में आप कुछ पाएंगे, ठीक है, ये भी हो गया है। फिर उसके बाद से आप चेक करें तो सूर्य का समय भी आपके लिए बहुत अच्छा है। सूर्य के समय में आपकी ज़िंदगी में प्यार का बढ़ोतरी होगा, ठीक है, प्यार बढ़ेंगे, रिश्ते मजबूत होंगे, बच्चों से अच्छा संबंध बनेगा, ठीक है। सूर्य के टाइम में सूर्य, बुध, मंगल ये सब आपके लिए बहुत अच्छे माने जाएंगे, ठीक है।
आगे बढ़ें, आप देखें अगर हम गोचर को कि अभी इस समय आपकी क्या हाल है, क्या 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 प्रॉब्लम आप देख रही हैं, जिसकी वजह से आपने हमको कहा था कि सारे घरों को एक बार एक्सप्लेन कर दें, तो हम यहाँ पे आपको चीज़ों को समझा रहे हैं क्या है कैसा है। गोचर की बात करें तो ये अभी का गोचर है, ठीक है। अब गोचर में हम लोग आपको बताएं तो केतु, राहु, शनि ये आपको परेशान कर रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा बहुत अच्छा सब कुछ बच्चा है, बच्चों से अच्छा रिश्ता यहाँ दिखा रहा है चंद्रमा, ठीक है। देखिए अब शनि की तीसरी दृष्टि पड़ी राहु पे, इसको हम दिखा रहे हैं आपको समझिएगा। शनि की तीसरी दृष्टि पड़ी राहु पे और उन्होंने कहा इस जगह को ख़राब करो, यानी इस समय आपका पारिवारिक माहौल सही नहीं है, ठीक है, परिवार में आपका माहौल सही नहीं है। दूसरा ये घर आँखों का भी है, जो हमने आपको पहले भी बताया था, तो ये आँखों के लिए भी सही समय नहीं है, आपकी हेल्थ में आँख के लिए, ठीक है, फिर आपके परिवार के लिए ये सही समय नहीं है। इसके अलावा आप एक चीज़ और देखेंगे, अब हम आपको दिखा रहे हैं कि राहु की दृष्टि कहाँ कहाँ पड़ेगी, तो यहाँ से एक दो तीन चार और पाँच, ठीक है। अगर हम इनकी पांचवी दृष्टि की बात करें तो ये यहाँ पड़ रही है, सातवीं दृष्टि यहाँ पड़ रही है और नौवीं दृष्टि यहाँ पड़ रही है। तो इन तीनों जगह पे भी राहु बुरा असर इस समय डालेंगे, ठीक है, जो कि अभी इस समय चल रहा है आपका। और ये कहाँ कहाँ पे है, पहला कि आपके छठे घर पे है जहाँ पे पाँच नंबर लिखा है, इस घर से हम आपके छोटे मोटे बीमारियों को भी कंसिडर करते हैं, ठीक है, बीमारियों को कंसिडर करते हैं। तो राहु की वजह से आपको बीमारियों आप फेस करनी पड़ेगी, ये भी बीमारियों का ही घर है, बीमारियों में आपको इस समय बीमारियां आपको परेशान कर रही हैं सबसे ज़्यादा, ठीक है। उसके अलावा इस घर से कर्म कहते हैं, कर्म, तो आपको कर्म नहीं करने देने के लिए भी या कुछ गलत कर्म करने के लिए भी राहु बाध्य कर सकते हैं। तो इन तीनों जगहों को लेके आप बहुत सतर्क रहेंगे इस समय और इन सब चीज़ों से बच के रहेंगे। अब बात करें अगर केतु की, कि केतु की क्या पोजीशन है, केतु आपको क्या दुख दे रहे हैं इस समय, तो ये हो गए केतु। अब केतु का पांचवी दृष्टि शनि पे पड़ेंगे, सातवीं दृष्टि यहाँ पे एज यूजुअल जैसे राहु के साथ पड़ती है, और नौवीं दृष्टि यहाँ पड़ रही है। इन सब इन सभी जगहों को लेके आपके अंदर तड़प पैदा होगी। सबसे पहली बात, केतु जब जब यहाँ रहेंगे या यहाँ देखेंगे तो इस जगह पे मोक्ष मिलता है और इस जगह से लोग सात्विक प्रवृत्ति अपनाने लगते हैं। तो कुल मिला के इस समय ये होगा कि आप astrology के करीब आएंगे, astrology के करीब आएंगे। दूसरा कि आप ये भी महसूस करेंगे कि आपको विरक्ति सी हो रही है संसार से, ठीक है, चीज़ें नहीं अच्छी लग रही होंगी। ये क्यों हो रहा है? केतु की वजह से हो रहा है, ठीक है। फिर केतु का आपके परिवार पे दृष्टि आ रहा है, जिस वजह से आपका पारिवारिक माहौल भी नहीं अच्छा रहने दे रहे हैं। दूसरा यहाँ पे राहु भी है और ये आँखों का घर भी है। दोनों ही केस में आपको पॉसिबल है एक ऑपरेशन इस बीच कोई झेलना पड़ सकता है, ठीक है। इसके अलावा आपकी एक दृष्टि, केतु की एक दृष्टि आपके सुख भाव पे भी है। सुख भाव पे तो आपको किसी वजह से कुछ, कुछ ना कुछ होगा ऐसा जिस वजह से आप ऐसी, ऐसी तरीके की बातें करेंगे कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ। तो आपके सुख भाव पे ये इफेक्ट डाल रहे हैं, तो सुख में कुछ ना कुछ कमी डालेंगे केतु, लेकिन तड़प वाली कमी, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ख़त्म, ऐसा होगा जो आपके पास नहीं होगा और आप इस, इसको महसूस करोगे, इसको फील करोगे कि ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ। क्योंकि केतु का कारण ही, केतु करते ही यही है कि आपके अंदर तड़प पैदा करते हैं, ठीक है। ये था टोटल अभी तक का गोचर के बुरे प्रभाव। अब हम आते हैं अच्छे प्रभाव पे। तो क्योंकि गुरु अभी बैठे हुए हैं आपके लगन पे, ठीक है, तो गुरु, हालांकि गुरु की महादशा आपके लिए नहीं अच्छी होगी, गुरु की सॉरी अंतर्दशा आपके लिए अच्छी नहीं होगी, बट अभी को क्या चीज़ हो रहा है, गुरु आके बैठे हैं आपके लगन में। ये एक रीज़न है कि आप धार्मिक, ज़्यादा धार्मिक फील कर रहे होंगे। सात्विकता, सात्विकता, धार्मिकता, ये सब चीज़ें आपके में बढ़ गई होंगी। आँखों को लेके थोड़ा सा सतर्क रहने वाला आपने काम कहा जो वो सही टाइम भी है, बहुत पीक पे चल रहा है, मतलब एकदम बराबरी पे, मतलब अगर कोई चीज़ इतनी बड़ी है तो बिल्कुल बीच में आए हुए हैं अभी आप, ठीक है, बिल्कुल बीच में। ये सूर्य जब जब लगन में आते हैं तो आँखों को दिक्कत देते हैं। जिस किसी के भी कुंडली में लगन में सूर्य होंगे तो उनको आँखों को प्रॉब्लम फील हुई होगी, ठीक है। अब यहाँ पे गुरु हैं, सूर्य हैं और बुध हैं, है ना। अब इस केस में इस घर में क्या दिखा रहा है, बुद्धि भी डेवलप हो रही है, आपका ध्यान धर्म की ओर जा रहा है, सूर्य तो जो आपको परेशान कर रहा है, ये सेल्फ रिस्पेक्ट बढ़ाने के लिए भी कहे जाते हैं। तो इस दौरान आप जो पॉसिबल है, आप जो एक बहुत अच्छी चीज़ फील कर रहे होंगे कि आप धार्मिक तो फील हो ही रही होगी, astrology की तरफ भी आप जा रहे होंगे, ठीक है, astrology की तरफ भी आपको खींचाए, खींच फील होगी ऐसी चीज़। दो, और उसके बाद अब एक और अच्छी बात, तो आपके घर में इस बीच कोई एक प्रॉपर्टी लिया जाएगा, कोई एक चीज़ बढ़ेगी आपके घर में, गाड़-, गाड़ी भी बढ़ सकती है, कोई ज़मीन लिया जा सकता है, कोई घर, घर ठीक करवाया जा सकता है, रिनोवेशन या कुछ भी। मंगल अपना प्रभाव दिखाएंगे यहाँ पे, ठीक है। मंगल अभी दो महीने बाद जाके एक ख़राब पोजीशन में आने वाले हैं, चौथे नंबर में आएंगे, तो उस समय हम एक और चार्ट बनाएंगे जिसमें सबको बताएंगे कि क्या हो रहा है, कैसे होने वाला है। तो ये रहा आपके गोचर का, और हमने बताया जो आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर कोई और क्वेरी हो तो आप हमसे पूछें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कराएं और यही मेरे लिए सपोर्ट होगा। कोई भी हमें पैसा देने की बात ना करे। हमने देखा बहुत लोग कह रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं और सारी चीज़ें तरीके से। लेकिन नहीं, हमें पैसा नहीं चाहिए, आप में हमें सपोर्ट करें, लोगों तक ये चार्ट, लोगों तक ये चैनल पहुंचाए, लोगों को पता चले, यही बहुत है। इसके लिए thank you so much. आगे मिलते रहेंगे, धन्यवाद।